गुड मार्निंग स्टुडेंट्स, इरोजु मनमू एदी गुप्प दानम अने पाठाननी हिंदिलो नेर्च कुंदाम। एदी गोप्प दानम, गोप्प दानम, दानम याने हमें कुछ त्याक करना, याने दान करना, वस्त्रु हो या अन्न दान हो इस्तरा का दान करना, एदी गोप्प दानम, इसमें कोंसा महत्त्व है, इस्तरा हम इस पाट से जान्त कारी प्राप्त करेंगे. इस चित्र में देखिए एक आद्मी वस्तर दान कर रहा है गरीबोंको और एक आद्मी क्या कर रहा है अन्न दान कर रहा है खाना खिला रहा है है ना तो यहाँ पर कुछ प्रश्न दिये गए हैं प्रश्न लोग कुँ जवाब लुचे पड़नी पाईबों मलो मी कुई एवर एवरु कनपिस्तु नारू पाईबों मलो उपर के चित्र में कौन-कौन दिखाय दे रहे हैं उपर के चित्र में एक वस्तरों का व्यापरी द वस्तरालनु दानम जेस्तु नारू पेदा वारिकी तरवात ओकतनो अन्न दानमु यवरे इतो आकलितो अलमट इस्तु नारो वारिकी अन्न दानमु चेस्तु नारू एक आदमी गरीबों को वस्तर का दान कर रहे है और दूसरा आदमी जो भूग से तडप रहे हैं उन्हे खाना खिला रहे हैं मेरु एपड़ेना एवरिकेना दानम चेसारा आप कभी किसी को किसी भी तरहा का दान किये है क्या उस तरह का प्रश्न पूछ रहे हैं पाठम नेपध्यम कुरुवम्ष राजसिम्वासनम कोसम कुरुवम्ष याने यहाँ पर पांडव महा भारत के बारे में समझाय गया है कुरुवम्ष याने कौरव राजसिम्वासनम कोसम कौरव लगु मर्यु पांडव लगु मध्यना कुरुक्षेत्रम लो युद्धम जरीएंदी यहाँ पर महा भारत में किन-किन का युद्ध हुआ है कवरवोंका और पांडवोंका, एंतो मंदी युद्धमलो मरनिंचारू, कई लोग इस, कई सायनिक इस युद्ध में उनकी मुरुत्यू हो गई है, चिवराकु पांडवलु विजियाम साधिन चारू, अन्त में क्या हुआ, सारे कवरवोंकी धर्मराज, अन्त लोग पिद्धवाड धर्मराजू, युद्धमलो जरी नहीं सकू, परिहारंगा धर्मराजू, ओकई आगम चे साडू, इस तर आज इस कवरवों और पांडवोंके युद्ध में कहीं लोगी मुरुत्यू होने पर, पांडवोंने क्या किया, एक महा किया है, क्योंकि बहुत सारे सहनिक उसमें उनकी इमृत्यू हो गई थी, आय आगम लो भागंगा अनेक दान धर्मालू चे सडू, इस तर आउन्होंने उसके पच्छत ताप में उन्होंने कहीं दान किये हैं, दानम चे यालने गुन्णम उंडा लेकाने, वारू, अगर हमारे पास कुछ भी ना हो, फिर भी हम दान करने की इच्छा रखते हैं, शक्ती रखते हैं, वह बहुत ही महत्रपुन माना जाता है, यही इस पाट का उद्देश्य है पाट्छबाग विवरालू, इपाठम कथा अने प्रक्रिया को चेंदिने दी, कथा याने कहानी, इपाथनू महाभारतम नुण्डी 30 कुन्णारू, इस कहानी को कहान से लिया गया है, महाभारस से रामायना महाभारत आलनू इतिहास आलू अन्टारू, रामायन और महाभारत को क्या कहते हैं, इतिहास, द्वितिय भाष विद्यार्तुला कोसम, इकतनू वचना रूपम लो रायणम जरीगिंदी, सेकंड लेंग्वेच के बच्चों के लिए यह वचन के मतलब पन्ने के लिखा गया है, अभम पाट पड़ेंगे, कुरुक्षेत्र युद्धम लो एंदरो मरेनिंचारू, कुरुक्षेत्र के युद्ध में, याने पांडव और कवरोवों के युद्ध में, कई लोंकी मुरुत्य हो गई, दानिकी परिहारंगा धर्मराजों के आगम चेसाडू उसके परिहारं, परिहारं याने उस नुकसान के लिए उन्होने धर्मराज ने क्या क्या एक यग्ण किया, एंतो वैभवांगा धानालू धर्मालू चेसाडू, कितना इतने वैभव से उन्होने किया, कि कई दान किये, वस्तर दान किये, अन्न दान किये, धनका दान किये, सब चीज उन होने अवर जमीन वह भी दान किये अंदरु आयना दान गुनालनु पोगड़तु नारू सभी लोग उने बहुत ही प्रशमसा कर रहे थे आ सायमाम लो एककड़नुचो उका मुंगिसा वच्छिंदी उसी समय एक मुंगिसा मुंगिसा याने नेवला वहाँ पर एक नेवला आया था दानी सगम शरीरम बंगारम तो मेरी सिर्पोतु उन्दी सगम शरीरम शरीरम याने अंग उसका आधा शरीर सोने से चमक रहा था वाल्ला माटलू विन्न मुंगिसा पिद्दगा न विन्दी उनके सारे बाते सुनकर वह नेवला बड़ा बड़ा हसने लगा। अधी चूसे आकड़ूना वरू नवू को कारणम अडिगारू। वहाँ पर जो लोग थे वह देखकर उसका जो नेवला हस रहाता उसे देखकर पुछने लगे कि कि तुम क्यों हस रहे हो। वह का पेदा ब्रहमन उड़ चेसना दानम मुंदू इदाना धर्मालू चाला चिन्नवी अन्न दी। यानि पेदा ब्रहमन उड़ जो गरी ब्रहमन होता है उसका दान वह जो करता है दान उसके दान के सामने यह सारा छोटा है वह कहता है। वाल्लु आयना चेसिना दानम गुरिंची चेप्प मन्नारू। नेवले से उन लोगने यहु पूचा कि उस ब्राम्मने ऐसा दान क्या किया। उस नेवले से पूचा था। अधी इला चेपड़ं वधलु पेट्टिंदी नेवला अउर वह शुरू किया। कि उस ब्राम्मने ऐसा दान क्या किया। उक उरीलो सक्तप प्रस्तुडु अने पेदा ब्राम्मनुडु उंडेवाडू। एक गाव में उस ब्राह्मान का नाम क्या था? सक्तु प्रस्तुडूू। दोरिकीना भिख्ष तो कालम गडिपे वाडू। जो ब्राह्मान को जो गरीब थाना तो जो भिख्षा मिलती थी उसी भिख्षा से वह अपना जीवन यापन कर रहा था। भार्या, कोडुकू, कोडलू आतनी केंतो साह करिंचे वारू। उस ब्राह्मान की पतिनी कोडुकू याने बेटा, कोडलू याने बहु। उसे बहत ही मदत करते थे। उकसारी वीरी की कोन्नी रोजला पाटू बिख्षा दरकले दू। एक समय ऐसा आया कि थोड़े दिनुने पिख्षा मिलना बंध हो गया। उकरोजु जोन्ना पिंडी बिख्षा गा दरकिंदी। एक दिन जोन्ना पिंडी याने जेवारी का आटा होता है ना वह मिला बिख्षा में। दरकिंदा कोंचम पिंडी नी कुटुम्ब सब्विलू पंच कुन्नार। उस आटे कु सभी परिवार के सदेस बाट लिए। इका तिन्दा मनी कूर्चो गानो कवेक्ति आकले उसी समय क्या हो गया जब पूरे परिवार जन बायट कर खाने खेलिए बैठे थे तबी एक गरीब भिख्षा मांगने लिए घर के सामने आ गया। सक्तु प्रस्तुडू अतनी के अधिती मर्या दलू चेसाडू। उस ब्राह्मने क्या किया। उसे अधिती सतकार किया। उ पूर्चो बेट्टी तना भागानी की वच्चिन जोन्न पिंडिनी आयनको आहारंग इच्छाडू। उस ब्राह्मने क्या किया। उस जो भाग उसे मिलाता वही भाग उस गरीब को देकर खिलाने लगा। कानी अतनी आकली तीर लेदू। फिर भी उसकी भूग नहीं मिट मिगिलना कुटुम्ब सम्भिलू अगरी तरवाता वकरू तनमंतु आहारं अतनी की इच्छारू। फिर क्या हो गया पूरे परिवार के सद्यस्चिन ने क्या किया। उनके जो भाग में जो आहार था जो आटा मिला वो अभियूस गरीब को खिलाने लगी। आ आहारं तीन क्योंकि वह गरीब भ्रामन उसके पास ही कहाने के लिए नहीं था। फिर भी वह जो घर के सामने भिक्षा मांगने आया। उसे भी उसने जो आपने हिससे में आया। वह भी खिलाया और परिवार के सद्यस्चों ने भी खिलाया। उसके पास ना होने पर भी। तब उस गर सक्तु प्रस्तुडु आ दानम चेशे समयम लो काल्लु कड़ीन नीरु तगिलिन सगम शरीरं बंगारंगा मारिंदी अन्न दी जो गरी ब्रह्मने मेरे पैर धोये थे उस समय वह पानी मेरे शरीर पड़ने पर वह सोने की तरह मेरा शरीर बदल गया मिगता भागम बंगारंगा चेशु कोवालानी दानम जर्गे स्थलालू तिर्गुतनानू अन्न दी इसलिए जहां जहां पर दान होते रहता है वहां पर में घूम रहा हूँ क्योंकि उनके पैर धोने पर उसके पानी उनका पानी जो अगर मेरे शरीर पे गिरेगा तो मेरा पूरा शरीर सोनी की तरह बदल जायेगा इसलिए जहां जहां पर दान कर्म होते रहते में वहां पर जाता हूँ एंतो आशतो वच्चानू कानी इकड़ कुड़ तनकोरिक तीर लेदू अन्न दी में कितने ही आशाओंसे यहां पर आया फिर भी मेरी इच्छा पूर्णू नहीं हुई इधांता विन्न धर्मराज्यू निजमे आपेदा ब्रह्मनुड़ी दाना गुनां मुंदू ना दाना गुनां सरिपोधू आपने सankt कहा उस गरी ब्रह्मन के सामने मेरा तुच्च है मेरा दान क्या है तुच्च है प्रेम तो आर्ती तो दानम चे आलिकानी अहंकारम तो कादू अनी आमुंगिसा को नमस करिन चाडू अगर हमारे पास जो भी दान करने की इच्छा होती है तो हमें उसे प्यार से और संतुष्ट से हमें उसको दान करनी चाए अहंकार से दान नहीं करनी चाहिए इस तरह कहकर धर्मराज ने उस नेव ले के पैर छुये और उसे नमस्कार किया तो बच्चो इस पाट से हमने क्या सीखा कि जो भी हो आमारे पास हमें प्यार से और इच्छा से ही हमें दान करनी चाहिए दान ऐसी होनी चाहिए कि सामने वाले का भी मन भर हो जैसे कि हम वस्तर दान भी कर सकते हैं और अनदान भी कर सकते हैं अहंकार से नहीं तो बचो, मैं आशा करती हूँ कि आपको यह पार्ट समझ में आया हो आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और आपने मित्रों को शेर कीजिएगा और मेरे चानल को सब्सक्रेब कीजिएगा धन्यवाद